चलिए अब जानते हैं कि राम के नाम से भी जादा प्रभाव शाली क्या राम का नाम लिखना है क्या ये भी एक तरह की पूजा साधना है अब पंडी जी से ये जानते हैं पंडिजीस का जवाब देऊं से पहले में एक बात आपसे कहना चाहती हूँ, जब हम राम नाम की बात कर रहे हैं तो आप में एक नई एनरजी में देख रहे हूँ आप आप बने राम का नम आयो इनर्जी नहोँ, यह तो जब मुर्दा जिन्दा हो सकता है। मैं तो जीवित हों। इस समय तो में नहीं है। मेरे शरीर में तागत महसूस हो रही है। जो मुझे मतलब कि कभी बच्पन में महसूस हुआ करती थी ऐधा महसूस हुआ करती थी। राम नाम जपने से भी ज़्यादा प्रभावसाली राम नाम लिखना है 83,9999 योनियों को भोगने के बाद तब ये मनुस्योन मिलती है तो राम का नाम जो लिखेगा वो जीवन मरण के चक्र से मुक्ति पा जाएगा क्योंकि राम नाम जब आप लिखेंगे तो राम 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 चिंतन में भी आएंगे राम अक्षर में भी आएंगे और इससे भड़ी एक बात बता देता हूँ अगर आप राम जी का दर्सन करना चाहते हैं तो मैंने सास्त्रों में सुना है मैंने भी आनुभव नहीं किया है लेकिन सास्त्रों में सुना है अगर मैं कह दू आनुभव किया है तो बहुत बड़ी जूट बात होगी क्योंकि अभी इत्ता बड़ा मैं साधक नहीं हूँ मैं तो प्रभू के स्री चरणों के नीचे का एक तिन का हूँ कि राम नाम जो है ये परम सुखदाई है इससे ज़्यादा कुछ हो ही नहीं सकता है ये बहुत पूर्णे दाई है आप अगर नित्य राम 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 कहते हैं लिखते हैं बोलते हैं सुनते हैं तो उससे भी ज़्यादा अगर आपको आनंद लेना है तो आप राम बोलिए और आकास में अपनी आँखों से लिखे राम और उसको देखीए फिर लिखे राम फिर उसको देखीए ये उपाए अगर आप करना रोज सुरू कर दें 24 मिनट तो मैं दावे के साथ कहता हूँ हमारे सास्त्र कहते हैं हमारे स्रंथ कहते हैं, हमारे महात्मा कहते हैं और इस समय के एक बड़े महात्मा है जिनका नाम है प्रेवानंदी महराज ब्रिंदावन में रहते हैं ये उनके मुह की बचन है कि अगर राम नाम लिख करके और राम नाम आप देखोगे आकास में तो उसी से स्री राम आपको प्रगट होकर के दर्सन देंगे ये उनकी कही हुई बात कह रहा हूँ जो एक सिद्ध महात्मा इस समय कलिकाल में दुनिया को अपने मतलब की जो है कृपाद्रिष्टी से सब को धर्म में बनाने का प्रयास कर रहे उन्होंने कहा है कि अगर राम नाम लिख करके आप आकास की तरफ राम नाम लिखिए अपने आखों के सामने और उसी राम नाम को देखिए और राम नाम बोलिए राम नाम सुनिए तो कुछ दिनों के बाद आपकी भजनितेनी प्रभाव साली होगी कि उसी राम नाम से राम का प्राकट आपको होता हुआ दिखाई देगा इस बात पर संसे नहीं करना चाहिए क्योंकि वो प्रभु को प्राप्ट संत हैं इसमें कोई दोराय नहीं मैं कौन होता हूँ उन्हें सर्डिफिकेट देने वाला लेकिन उनकी बातों से उनके सत्संग से उनके उत्तर देने के तरीके से उनके सास्तर स्वाध्यायक से उनके बिद्धता से ये लगता है कि ये प्रभु को प्राप्ट वेक्ती हैं इसलिए इनकी बात को मान लेने में कोई बुराई नहीं है राम नाम लिखना भी खुद में अपने आप में बहुत बड़ी बात है हर दिन राम नाम जरूर लिखें सुबह सुद्ध होकर सच्चे मन से साप कागज पर लाल कलम से राम नाम लिखना चाहिए अब तो राम नाम लिखने वाली किताबे मिल रही हैं लोग बुफ्त में किताबे बांट रहे हैं उसमें छोटे छोटे खाने बने होते हैं उसमें राम लिखा जाता है लगातार अगर नब्बे दिनों तक राम नाम लिखने से इसका सुफ़ल आपको प्राप्त हो जाएगा मन में सकार आत्म उर्जा की बिर्धी हो जाएगी आत्म बल बढ़ेगा लंबे समय तक राम नाम लिखने से हर मनो कामना पूरी होगी और आपको एक चीज़ बता दू आपने बहुत बैंक देखा होगा यह कासी में है जहां आप राम राम लिख करके और अपनी किताबें ले जा करके वहां जमा कर दीजे वहां आपकी जितने राम नाम आपने लिखे हैं उतने की आपको रसीद मिल जाएगी कि आपने इतना राम नाम का बैंक बैलेंस अपने करवाया है जितना राम नाम आप लिख करके ले जाए ये राम रमापती बैंक में वहाँ जमा हो जाएगा और वो आपका अविनासी बैंक में जमा माना जाएगा तो आपको मैं बता रहा हूँ राम रमापती बैंक भी है कासी में है ग्यानवापी में है वहाँ आप राम रमापती बैंक में जो राम नाम की किताब आप लिखते हैं उसको ले जाकर जमा करवा सकते हैं और उस राम रमापती बैंक में एक भी चूहा और दीमक जाकर के उस राम नाम को नहीं काड़ता है ये भी आश्चेरे की बात है भगवान गनेश ने नारद मुनी के सुझाव पर पिछवी पर राम का नाम लिखकर उसकी सिर्फ तीन बार परिक्रमा की थी और विजय प्राप्त की थी और सारे संसार और देवताओं से पहले पूजा का स्थान प्राप्त किया था राम नाम लिखते समय मौन रहना चाहिए, राम नाम लिखने के लिए बिना लाइन वाला कागज प्रयोग करें, कम से कम एक पेंज राम नाम जरूर लिखना चाहिए, ध्यान रहे, 90 दिनों तक राम नाम लगातार लिखें, सुफल की प्राप्ति के लिए ये ले टूटना नह चाहिए जिन्दगी भर लिखें तो इससे ज्यादा अच्छा क्या होगा जै माविंदि बासनी